Hey friends, welcome to my new video. तो आज हम एक side slit kurti बनाना सीखने वाले इस वीडियो में फुल घेर वाली। तो उसके लिए हमने फैब्रिक को इस तरह से फोर फोल्ड करके रख दिया है। सबसे पहले हम अपर बॉडी की cutting करेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इस तरह से फोर फोल्डेड फैब्रिक है, फोल्डेड साइड मेरी तरफ है। यहाँ पर हम लेंगे शोल्डर का हाफ। सबसे पहले आप हाइट यहाँ पर देख सकते हो, हाइट है इसकी पंद्रह इंच, चौदह इंच का ये बनकर रेडी हो जाएगा। शोल्डर है हमारा चौदह इंच, उसका हाफ हमने लिया यहाँ पर सात इंच। उसके बाद यहाँ से नीचे की तरफ हम लेंगे आर्मोल का हाफ, आर्मोल भी हमारा चौदह है, उसका हाफ हमने लिया यहाँ पर सात इंच। देन उसके बाद चेस्ट लेंगे, चेस्ट का वन फोर्थ, चेस्ट हमारी थर्टी फोर है, उसका वन फोर्थ हम लेंगे साढ़े आठ इंच एंड प्लस लेंगे यहाँ पर दो इंच का मार्जिन। उसके बाद यहाँ पर लेंगे कमर, कमर हमारी तीस इंच है, उसका वन फोर्थ हम लेंगे साढ़े सात इंच एंड प्लस लेंगे दो इंच का मार्जिन इस तरह से। एंड इन दोनों पॉइंट्स को इस तरह से लाइन में लगा देंगे। यहाँ पर हम लाइन राउंड शेप देते हुए आर्म होल ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम लेंगे नेक का विड्थ, नेक विड्थ मैंने लिए ढाई इंच एंड यहाँ से नीचे की तरफ हम लेंगे छः या साढ़े छः इंच। मैंने फ्रंट बैक दोनों का नेक सेम रखा है। इस तरह से हम यहाँ पर क्या करेंगे, ढाई इंच पर एक स्क्वायर बनाएंगे इस तरह से, ठीक है। ढाई इंच नीचे की तरफ भी एक निशान लगाकर इस तरह से स्क्वायर बनाएंगे एंड हल्का सा राउंड शेप दे देंगे। आप कोई और भी शेप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर हम हाफ इंच की मार्जिन से शोल्डर का स्लांट मार देंगे, जिससे कि इस तरह से ये इसकी cutting हो जाएगी। तो आप लोग देख सकते हैं इस तरह से इसकी cutting जो है वो हो चुकी है। बट हमें साइड में इसके कट लगाने हैं, तो इसका फ्रंट पार्ट जो भी होगा उसको हम अलग कर देंगे इस तरह से, ठीक है। तो जो भी हमारा फ्रंट पार्ट है उसको हम क्या करेंगे, इस तरह से लेंगे। जैसे हमने इसको फोल्ड करके रखा था वैसे हम इसको फोल्ड करके यहाँ पर रख देंगे। एंड चौक की हेल्प से हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर यहाँ से लेके पूरा नीचे तक एक लाइन लगा देंगे, मतलब शोल्डर के एक इंच साइड से हम पूरा नीचे तक एक स्ट्रेट लाइन लगा देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर स्केल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इस तरह से करने के बाद इसको हम इस तरह से इसकी cutting कर देंगे। ये फ्रंट की तरफ से हमारे ये दो पार्ट्स हो रहे होंगे, साइड से इसका कट आएगा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर नीचे का घेरा कट कर लेंगे। तो नीचे का घेरा कट करने के लिए फैब्रिक को मैंने ऑलरेडी इस तरह से क्रॉस फोल्ड में रख दिया है। यहाँ पर हम लेंगे कमर का वन फोर्थ एंड प्लस एक इंच का मार्जिन, मतलब कमर हमारी तीस है तो उसका वन फोर्थ साढ़े सात एंड प्लस एक इंच, मतलब आठ इंच मैंने साढ़े आठ इंच यहाँ पर मैंने इस तरह से मार्क कर दिया है, ठीक है। उसके बाद हम हाइट मेजर करेंगे। टोटल हाइट है हमारी कुर्ती की फोर्टी थ्री इंचेस, ठीक है। तो यहाँ से हमने क्या किया है, चौदह इंच ऊपर की तरफ जो है वो मार्क छोड़ दिया है। देन यहाँ पर हम जितना भी फोर्टी थ्री जहाँ पर भी आता है वहाँ पर हम इस तरह से निशान लगाते हुए जाएंगे, ठीक है। इस तरह से पूरे राउंड में, मतलब जहाँ पर हमने इस तरह से एक लाइन बनाई है वहाँ तक हम इस तरह से लाइन बनाकर पूरे राउंड में हर एक जगह इंच टेप को रखते हुए ऊपर की तरफ चौदह इंच छोड़ते हुए यहाँ पर हम इस तरह से निशान लगाएंगे। आप लोग देख सकते हैं इतना सा ही जॉइंट आया है एक कॉर्नर पे जो जॉइंट हम एंड में लगा लेंगे, ठीक है। इतना तो जॉइंट फैब्रिक में आता ही है जब आप क्रॉस फोल्ड में इस तरह से करते हो। तो ये दोनों पार्ट्स को हम इस तरह से कट कर देंगे। तो आप लोग देख सकते हैं इस तरह से ये रेडी हो गया है हमारा cutting. अब हम करेंगे stitching. तो सबसे पहले हमने ये जो पार्ट्स कट किया था इसको हम इसके ऊपर इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर एक लंबी सिलाई लगा देंगे, ठीक है। Then ये इस तरह से जॉइंट दिखेगा जिसके ऊपर बाद में जो है वो बटन्स आने वाले हैं। Then अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमने एक और पार्ट कट किया है, इसको इस तरह से रखेंगे, यहाँ पर नेक के ऊपर सिलाई लगा देंगे, पार्ट्स को पीछे की तरफ फोल्ड कर देंगे एंड इस तरह से फोल्ड करने के बाद इसके चारों साइड से सिलाई लगाकर इन दोनों पार्ट्स को एक कर देंगे। Then ये वाला इसका बैक का पार्ट है, इसको हम क्या करेंगे, इस तरह से डबल फोल्ड बनाएंगे एंड पूरे राउंड में सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से ये हमारे दोनों पार्ट्स आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जॉइंट लगाकर नेक की फिनिशिंग कर कर रेडी हो चुका है। अब हम हमारा बैक वाला पार्ट लेंगे, इसको हम क्या करेंगे, इसके ऊपर रखकर शोल्डर के ऊपर हाफ इंच के मार्जिन से सिलाई लगा देंगे। Then ये इस तरह से शोल्डर हमारे जॉइंट हो जाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, इस तरह से ये जो हमारे आर्मोल है यहाँ पर आप पट्टी लगा के फोल्ड कर सकते हो या फिर इसको भी आप इस तरह से डबल फोल्ड बनाकर पूरे राउंड में सिलाई लगा सकते हो। Then ये आर्मोल की भी फिनिशिंग हो जाएगी, क्योंकि ये स्लीवलेस कुर्ती है इसलिए हम इसी तरह से इसको बनाने का ट्राई कर रहे हैं। Then after हम क्या करेंगे, इतना आर्मोल में सिलाई लगने के बाद इसकी फिटिंग कर देंगे, मतलब अपर बॉडी की फिटिंग हम यहाँ पर कर देंगे। चेस्ट 34 एंड वेस्ट 30 था, उसके हिसाब से हम यहाँ पर फिटिंग कर देंगे। तो आप लोग देख सकते हैं हमने यहाँ पर अपर बॉडी की चोली की फिटिंग जो है वो कर दी है। अब हम नीचे का घेरा रेडी करेंगे, मतलब जो हमने ये घेरा कट किया था इसको हम इस तरह से ले लेंगे। जॉइंट हमने ऑलरेडी यहाँ पर लगा दिया है। एंड then अब हम क्या करेंगे, ये एक साइड से क्लोज था, ठीक है, एंड दूसरी साइड से ओपन था, ठीक है। तो जो ओपन वाला पार्ट है इसको हम यहाँ पर इस तरह से रख देते हैं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ से लेके पूरा पाँच इंच नीचे तक, मतलब मुझे पूरा ऊपर से ऊपर नहीं चाहिए ये, तो इसलिए मैंने जितना मुझे क्लोथ चाहिए उतना, मतलब मैंने ये यहाँ पर पाँच इंच पर यहाँ पर एक निशान लगाया है। यहाँ पर मैं क्या करूँगी, यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलाई लगा दूँगी, ठीक है। इतना सिलाई लग जाने के बाद इसको क्या करेंगे, हम दो अलग-अलग बनाएंगे, मतलब ये अलग और वो अलग इस तरह से। तो इसको हम क्या करेंगे, इस तरह से डबल फोल्ड की पट्टी बनाएंगे, इसको अलग और उसको अलग, इस तरह से दो हमारे मिडल के कट हो जाएगा ये इस तरह से। तो घेरा हमारा रेडी हो चुका है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। दोनों पार्ट्स को हमने जहाँ तक नहीं चाहिए था वहाँ तक स्टिच कर दिया एंड दोनों साइड से अलग-अलग करके पट्टी यहाँ पर फोल्ड कर दी है। अब ये हमारा पार्ट है, इसका कैसे करना है आपको, ये जो हमारा कॉर्नर पॉइंट है इस वाले पॉइंट पे ये वाला पॉइंट रखना है जो हमारा कट वाला पॉइंट है, ठीक है। इन दोनों पॉइंट को एक के ऊपर एक रखना है इस तरह से, ठीक है। एंड then after इसको क्या करना है, पूरे राउंड में सिलाई लगा देनी है, मतलब चोली वाला पार्ट और नीचे घेरे वाला पार्ट दोनों को पकड़कर आपको क्या करना है, पूरे राउंड में सिलाई लगा देनी है। Then buttons लगाएंगे, then ये रेडी हो जाएगा।